tahirgora के शो बिला तकल्लुफ़ में मैं हलीमा सादिया आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आज मैं ताहिर असलम गोरा के साथ बातचीत करूंगी इस हफ्ते होने वाले NATO के समिट के हवाले से, भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के दौरा फ्रांस के तनाजुर में, मज़ीद ये कि अगस्त में जनूबी अफ्रीका के अंदर होने वाले ब्रिक्स इजलास में क्या होगा, पाकिस्तान की सियासी और इक्तिसादी सूरत हाल किस सिमत जाती नज़र आती है। तो सबसे पहले मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ tahirgora साहब।
जी शुक्रिया।
आज हम बातचीत का आगाज़ करते हैं NATO के हवाले से। रूस यूक्रेन जंग की सूरत हाल में लिथुआनिया इस हफ्ते होने वाले NATO इजलास में क्या होने जा रहा है?
जी, ये इजलास काफ़ी अहम है और इस इजलास में शिरकत के लिए सारे इकतीस ममालिक तैयार हैं और इसका जो एजेंडा है वो ऑफ कोर्स रूस यूक्रेन जंग है और उसके साथ जो एक एम्बेडेड एजेंडा है वो बहुत इम्पोर्टेंट है, वो है स्वीडन और यूक्रेन की NATO में मेंबरशिप के हवाले से। स्वीडन ने भी कहा हुआ है कि हमें NATO का मेंबर बनाया जाए और यूक्रेन भी चाह रहा है। तुर्की जो NATO का मेंबर कंट्री है वो स्वीडन की मेंबरशिप पे एतराज़ कर रहा है। बहुत सारे फैक्टर्स हैं और यूक्रेन की मेंबरशिप के हवाले से रूस तो अरसा दराज से कह रहा है कि अगर यूक्रेन को NATO में शामिल किया गया तो उसके बड़े शदीद कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, क्योंकि उसकी वजह यह है कि NATO के जो भी मेंबर्स कंट्री हैं उनमें से किसी पर भी अगर ये वॉर इम्पोज होती है, किसी तरह की भी वॉर, तो वो आ, सभी कंट्रीज़ उसको अपने ऊपर होने वाली इम्पोज वॉर के तौर पर लेते हैं। तो अब ये एक बड़ी पेचीदा सूरत हाल है। <clears throat> रूस ने अभी फिर कहा है कि अगर यूक्रेन को मेंबरशिप दी गई तो हम बहुत शदीद तरीके से अपना रद्द अमल पेश करेंगे और रूस पहले ही यूक्रेन पे जिस तरह अटैक्स कर रहा है वो भी एक मसला है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक बहुत अहम इजलास है। ये बात बहरहाल तय है कि स्वीडन को भी मेंबरशिप मिल जाएगी, हो सकता है इस इजलास में वो फैसला ना हो, और यूक्रेन को भी मिल जाएगी मेंबरशिप। लेकिन ये बात तय है कि यूक्रेन ऑलरेडी NATO के बहुत करीब है। NATO कंट्रीज़ जो हैं यूक्रेन की बहुत सपोर्ट कर रही हैं और NATO कंट्रीज़ में जो भी यूरोपियन कंट्रीज़ मेंबर नहीं हैं, जैसे स्वीडन अभी तो नहीं है, स्वीडन को भी कोई ख़तरा लाहक होता है तो ऑफ कोर्स NATO country साथ देंगे। लेकिन मेंबरशिप के बाद ये सूरत हाल बहुत वाज़ेह हो जाती है कि फिर एक मुल्क पे होने वाला हमला सारे ममालिक जो उसके मेंबर्स हैं वो अपने ऊपर हमले के तौर पर उसको देखते हैं। बाय the way हम कनाडा भी भी आ, उसके मेंबर हैं तो एज कैनेडियन जो कि हम यूरोप से बहुत दूर हैं हम तो अमेरिका के हमसाए हैं लेकिन हम पर भी ये लाज़िम है कैनेडियंस पर भी लाज़िम है कि अगर किसी भी मेंबर NATO country पर हमला होता है तो कनाडा भी मदद के लिए पहुंचेगा। अमेरिका तो खैर NATO का इनडायरेक्टली एक तरह से जिसे कहते हैं स्पॉन्सर है ही है, सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन बजट के एतबार से, असले के एतबार से अमेरिका का होता है। तो ये इजलास बहरहाल बहुत इम्पॉर्टेंट है। ये इजलास मंगल को और बुध को होगा, यानी इसी हफ्ते। और मेरा ख्याल है इस इजलास के बाद क्या वहाँ से आउटकम आता है, इस पे हम अगले शो में बातचीत करेंगे, क्योंकि अभी तो हम ये बातचीत कर रहे हैं कि इस इजलास में क्या एंटीसिपेट किया जा सकता है, जिस पे मैंने अपनी राय दी और जो कुछ इसके रिजल्ट सामने आएंगे वो बड़े चौंका देने वाले भी हो सकते हैं और उन पर बड़ा शदीद रद्द अमल ऑफ कोर्स अमेरिका का ही सॉरी रूस का ही होगा। तो वो अब देखते हैं कि इन दो दिनों के बाद यानी मंगल और बुध के जो इजलास के बाद क्या वहाँ का जो मुश्तरका प्रेस नोट आता है या उस पर क्या रिस्पांस दुनिया का आता है, ये अब देखने वाली बात है।
अमरीकी सदर बाइडन खुसूसी तौर पर इस इजलास में शिरकत के लिए यूरोप पहुँचे और उनकी मुलाकात British prime minister Rishi Sunak से हुई। इंग्लैंड और कमोबेश सारे ही मगरबी ममालिक, यूरोपियन ममालिक, यूक्रेन को फ्राहम करने वाले क्लस्टर बमों की सप्लाई पर एतराज़ात कर रहे हैं। आप इस सूरत हाल को कैसे देखते हैं और इस पर क्या तबसरा करना पसंद करेंगे?
देखिए, मुलाकात हुई है British prime minister Rishi Sunak और प्रेसिडेंट बाइडन की, और उस मुलाकात के बाद ऋषि सुनाक ने कहा कि भाई हमारा जो क्लस्टर्स बमों की सप्लाई के हवाले से जो इतराज़ है वो है, चूँकि क्लस्टर बम बहुत ख़तरनाक है, ये एक बहुत बड़ा जिसको डर्टी बम भी एक तरह से कहा जाता है, अफ़गानिस्तान में इसका एक्सपेरिमेंट हो चुका है, गालिबन इराक़ में भी शायद ये इस्तेमाल हुए हैं, मैं श्योर नहीं हूँ, लेकिन अफ़गानिस्तान का तो मुझे याद है। इस बम में से बहुत सारे बम निकलते हैं।
और ये वसी पैमाने पर तबाही लाते हैं। और फिर इनमें से जो बम निकलते हैं, वो बहा, वो कई बम ऐसे होते हैं जो डेटोनेट भी नहीं होते, वो ज़मीन पर माइंस की तरह बिछे रहते हैं और कुछ पता नहीं होता कि किस वक्त वो फट पड़े। तो इस पर यूरोपियन ममालिक के काफ़ी कंसर्न्स हैं। अमेरिका ने ये बम इसलिए यूक्रेन को फराहम किए कि एक तो यूक्रेन के पास एम्यूनेशन के जो ज़खायर हैं, जो एम्यूनेशन के जो जो उनके पास जो भी एक्यूमुलेशंस है, वो कम हो गई है। और दूसरा, रूस से अमेरिका और यूक्रेन किसी किस्म की भी ख़तरनाक कार्रवाई एक्सपेक्ट कर रहे कर सकते हैं और कर रहे हैं। तो उसके नतीजा में उन्होंने ये बम यूक्रेन को फराहम किए हैं कि अगर कोई बहुत ही रूस एक्सट्रीम सूरत हाल की तरफ जाता है तो ये क्लस्टर बम रूस के शहरों में भी इस्तेमाल किए जा सकें। तो ये लगता है कि बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल है, क्योंकि अभी ये जो NATO के इजलास में एक बात ये भी डिस्कस हो रही है, जो कई यूरोपियन ममालिक कह रहे हैं कि भाई अगर यूक्रेन को NATO में शामिल कर लिया गया तो इसका मतलब है कि ये वार अभी तो इनडायरेक्टली रूस और वेस्टर्न वर्ल्ड की है, अगर उसको शामिल कर लिया गया तो ये डायरेक्टली वेस्टर्न वर्ल्ड और रूस की हो जाएगी, यानी फिर ये वर्ल्ड वॉर हो जाएगी। और क्लस्टर बमों के हवाले से इंग्लैंड ख़ास तौर पर प्रोमिनेंटली एतराज़ कर रहा है। अब देखने वाली बात यह है कि ये एतराज़ क्या ऑप्टिक्स के लिए है या ये एतराज़ दिखावे के लिए है। ना तो इंग्लैंड क्लस्टर बमों की सप्लाई यूक्रेन के हवाले से जो अमेरिका से हो रही है उसको रोक सकता है, और फिर वो भी सब यूक्रेन के साथ हैं। इस सिलसिले में मुझे एक फॉरेन मिनिस्टर, गालिबन जर्मनी के फॉरेन मिनिस्टर की एक स्टेटमेंट बड़ी इंटरेस्टिंग लगी। उन्होंने कहा कि हम ये जो क्लस्टर बम हैं इनकी हमायत तो नहीं करेंगे, लेकिन और हम देना भी नहीं चाहेंगे यूक्रेन को, लेकिन इसके अलावा ऑप्शन भी हमारे पास कोई नहीं है। यानी बड़ी इंटरेस्टिंग ये स्टेटमेंट है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये सिचुएशन जो है क्लस्टर बमों की सप्लाई जो अब यूक्रेन को होना शुरू हो चुकी है, ये इस कॉन्फ्लिक्ट को मज़ीद संगीन करेगी और इसके साथ साथ जो यूरोपियन मुल्कों के एतराज़ात हैं वो भी कॉस्मेटिक लेवल पे या ऑप्टिक्स लेवल पे सामने आएंगे, लेकिन सब इस हकीकत को जानते हैं कि भाई ये भी अब एक जैसे इनएविटेबल सिचुएशन है। तो मेरा ख्याल है कि ये काफ़ी सूरत हाल रूस यूक्रेन की गंभीर होती जा रही है।
14 से 16 जुलाई के दौरान पीएम मोदी का फ्रांस के हवाले से एक हाई प्रोफाइल दौरा है, इस पर आप क्या तबसरा करेंगे?
हाँ, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। अभी recently prime minister Narendra Modi का बहुत ही हाई प्रोफाइल दौरा अमेरिका का रहा और उस दौरे को पूरी वेस्टर्न वर्ल्ड ने, चीन ने, रूस ने, पूरी दुनिया ने वॉच किया जिस तरह उनका स्वागत रहा। अब उसी लेवल का स्वागत और एक स्टेट डिनर जो है फ्रांस के सदर दे रहे हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को। और इस दौरा में एक अहम बात है कि मज़ीद जो राफेल जहाज़ हैं वो मिलेंगे भारत को और उनकी वो परचेज़ करेंगे और बहुत सारा असला भी परचेज़ करेंगे, चूँकि दुनिया में असला साजी के मैदान में अमेरिका के बाद फ्रांस दूसरा बड़ा सोफिस्टिकेटेड मुल्क समझा जाता है। और रूस की जो फैक्ट्रियाँ असले की, वहाँ से भी भारत ने माजी में बहुत कुछ ख़रीदा और जो ख़रीदा हुआ है भारत ने रूस से, ज़ाहिर है उसकी जो अपग्रेडिंग होती है वो भी रूस के हवाले से होगी। मगर रूस अब लगता है कि जो हाई टेक असला है उसमें अब तीसरे चौथे नंबर पे शायद है। अब अमेरिका के बाद गालिबन फ्रांस ही दूसरा अहम मुल्क है। तो न सिर्फ ये है कि फ्रांस यूरोप का एक सबसे इम्पॉर्टेंट मुल्क है, जर्मनी, इंग्लैंड और फ्रांस ये तीन बड़े देश हैं यूरोप के, उनमें से फ्रांस के साथ भारत की जो बिज़नेस पार्टनरशिप भी है, जो उनके आपस में रिश्ते हैं वो बहुत गहरे हैं और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के इस विज़िट से और गहरे होंगे। तो मैं ये समझता हूँ कि इस हफ्ते ये दो बड़े अहम इवेंट्स होने जा रहे हैं, एक तो NATO का इजलास और फिर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का दौरा भी इसी हफ्ते ही है और जो वीकेंड तक चलेगा। तो मेरा ये ख्याल है कि इस दौरा के हवाले से भी हमें बहुत सारी ख़बरें मिलेंगी जब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी वहाँ पर होंगे, दोनों देशों की जो जॉइंट स्टेटमेंट सामने आएंगी, जो एग्रीमेंट सामने आएंगे। तो मेरा ख्याल है कि आने वाले दिनों में हमारे शोज़ में जो इनकी आपस में जॉइंट स्टेटमेंट्स आएंगी, जो उनके आपस में एग्रीमेंट्स होंगे, उस पर बातचीत का हमें अच्छा खासा मवाद मिलेगा।
अगले महीने यानी अगस्त में साउथ अफ्रीका के अंदर ब्रिक्स का समिट होने जा रहा है। इस हवाले से वेस्टर्न मीडिया में सवाल उठ रहा है कि इंटरनेशनल कोर्ट से सदर व्लादिमीर पुतिन की गिरफ्तारी के वारंट के बावजूद इन पर्सन इजलास में शिरकत करना, आप इस सूरत हाल को कैसे देखते हैं?
जी, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है। एक तरफ से तो इंटरनेशनल कोर्ट की तरफ से रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की गिरफ्तारी के वारंट निकले हुए हैं। अपेरेंटली तो उन वारंट्स के मुताबिक यही है कि वो अपने देश को छोड़कर कहीं भी जाएं तो उनको अरेस्ट कर लिया जाए।
लेकिन ये भी आ, मतलब कहने की हद तक है। आ, आ, मतलब इस पे दुनिया अमल नहीं करेगी। अब ये इजलास साउथ अफ्रीका में हो रहा है तो जोहान्सबर्ग में ये इजलास होगा तो उसमें जो साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट हैं उन्होंने ओपन इनको इनविटेशन दी हुई है और ये वर्चुअल इजलास भी नहीं है। अभी हमने एस सी ओ का समिट पिछले दो हफ़्ते पहले देखा था कि वो इन पर्सन था, चार जुलाई को गालिबन हुआ था, तो उसमें सदर पुतिन वर्चुअली आए थे। I am sorry, वो इन पर्सन नहीं था, वो वर्चुअल था और उसमें सदर पुतिन आए थे, वर्चुअली आए थे। मगर अब अगस्त में वो इन पर्सन जाएंगे साउथ अफ्रीका में। साउथ अफ्रीका के अच्छे टर्म्स हैं अमेरिका के साथ भी, यूरोपियन दुनिया के साथ भी, लेकिन उन्होंने बहादुरी से सदर पुतिन को बुलाया है और इस बात के इम्कानात तो नहीं हैं कि सदर पुतिन को कोई टच भी कर सकेगा। अब वेस्टर्न मीडिया इस पर अपनी बातचीत तो करेगा और ये सवाल उठाएगा और एक तरह से अगर वेस्टर्न मीडिया ये सवाल ज़्यादा तेज़ी से उठाएगा तो वो इनफैक्ट इंटरनेशनल वो कोर्ट और वेस्टर्न वर्ल्ड को भी इनडायरेक्टली मॉक करेगा कि देखिए जी कि आपने तो उनकी गिरफ्तारी के वारंट जारी किए हुए हैं, तो वो तो मतलब रूस से बाहर निकल के इन पर्सन अफ्रीका के सबसे इम्पोर्टेंट मुल्क में शामिल हैं और वहाँ ना सिर्फ वो होंगे, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी भी होंगे, चीन के सदर भी होंगे और ब्राज़ील के भी हेड ऑफ the state होंगे। और ये पांच देश जो हैं ब्रिक्स, यानी ब्राज़ील, आर से रशिया, आई से इंडिया, सी से चाइना और एस से साउथ अफ्रीका। और इंटरेस्टिंग बात यह कि अभी एस सी ओ के समिट में भी जो तीन बड़े देश हैं वो रशिया, इंडिया और चाइना है। ब्रिक्स में भी ये तीन बड़े देश हैं और हमने पिछले शो में बात की थी कि इनके आपस में यानी इंडिया और चाइना के इख्तलाफात भी हैं, मसाइल भी हैं, मगर ट्रेड भी है, लेकिन ये दुनिया के दो बड़े फोरम में एक साथ स्टेज भी शेयर करते हैं और ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। और मेरा ख्याल है कि अगस्त में ये इजलास जो होगा उस पर दुनिया की काफ़ी नज़रें हैं और देखते हैं कि उसमें सदर व्लादिमीर पुतिन के ख़िलाफ़ वेस्टर्न वर्ल्ड क्या स्टेटमेंट जारी करती है,
क्या नताइज निकलते हैं इस सारी सूरत हाल के। इस समिट के हवाले से सोशल मीडिया के ऊपर ये अफवाहें चल रही हैं कि ब्रिक्स ममालिक जो हैं ये अमरीकी डॉलर की बजाय सोने को बैनुल अक़वामी Currency बनाने का मुतालबा करेंगे। आप इन अफवाहों के हवाले से क्या तबसरा करेंगे?
देखिए, ये एक जो र्यूमर्स की, अफवाहों की जो हाइप है ये बिलाशुबा चल रही है और फ्रैंकली ये ज़्यादातर रूसी सोशल मीडिया और रूसी जो प्रोपेगेंडा मशीनरी है ये उनका काम है। मैं ये नहीं कहता कि सिर्फ रूसी ही प्रोपेगेंडा करते हैं, अमरीकी भी करते हैं, पूरी दुनिया करती है। अब तो बदकिस्मती से हमारे कैनेडियन भी करने लग पड़े। सिचुएशन बड़ी अफसोसनाक है, लेकिन बहरहाल ये एक रियलिटी है और ये भी रियलिटी है कि प्रोपेगेंडा दुनिया में कब नहीं रहा।
पुराने ज़मानों से लेकर और सबसे जो मशहूर प्रोपागेंडा था वो तो हिटलर का था और खौफनाक था। मगर अब इस मॉडर्न सोशल मीडिया के ज़माने में तो हर बात के हवाले से इतना प्रोपागेंडा होता है कि हमें पता नहीं चलता कि असल हकायक क्या हैं, सच क्या है और झूठ क्या है। अब जहाँ तक ये सोने की बात है तो सोना तो ऑलरेडी हाई एंड कमोडिटी है, ऑलरेडी हाई एंड कमोडिटी है। सिर्फ वो सोना नोट नहीं है, कागज़ की सूरत में नहीं है। आ, सोना आज भी अमरीकी डॉलर हो, ब्रिटिश पाउंड हो, चीनी Currency हो, जापानी Currency हो, भारतीय Currency हो, जो दुनिया की बड़ी बड़ी करेंसीज हैं, मैं उनके हवाले दे रहा हूँ, तो उन सब के मुकाबले में सोना जो है वो आज भी सोना ही है।
इसके लिए कहते हैं ना Gold is never old.
Absolutely, ठीक है ना। तो Gold is never old, और या ये भी एक है कि old is gold. तो वो जो ओल्ड ज़माने से चला आ रहा है गोल्ड का परसेप्शन, तो वो तो आज भी है। गोल्ड को अगर Currency के तौर पर ना भी इस्तेमाल करें तो Gold is gold. लेकिन गोल्ड का जो कागजी Currency के ऑल्टरनेट पे जो इस्तेमाल है वो मुझे पॉसिबल नहीं लगता, क्योंकि उसकी वजह यह है कि चीन की सबसे ज़्यादा ट्रेडिंग आज भी अमेरिका के साथ और यूरोपियन दुनिया के साथ है, और वो अमरीकी डॉलर में ही होती है। यानी चीन की जो आज भी कारोबारी शराकतदारी है वो दुनिया के साथ, यूरोप और मगरब के साथ और प्रिसाइजली अमेरिका के साथ, वो डॉलर में हो रही है। तो चीन भी चाहेगा कि एज it is ही रहे। अब ठीक है, रूस के साथ वो युआन में ट्रेड कर लेंगे तो वो चल जाएगा, लेकिन बाकी दुनिया के साथ जो ट्रेड का वॉल्यूम है वो रूस के साथ ट्रेड के वॉल्यूम से कहीं ज़्यादा है, तो वो भी यही चाहेंगे। और वैसे भी जो Currency है वो अब तो खैर डिजिटल Currency बन चुकी है। हमने देखा क्रिप्टो Currency और ये सब कुछ, ये अब खुद एक जो है इतनी फ्लक्चुएट कर रही है क्रिप्टो Currency की सिचुएशन। लगता था एक ज़माने में कि यही दुनिया पे रूल करेगी, लेकिन अब लगता है कि ये दुनिया पे रूल नहीं करेगी। दुनिया पे रूल वही अमरीकी डॉलर ही करेगा। और इसमें मेरा ख्याल है कि रूल करने वाली बात भी कोई नहीं है, ये एक सिंबल है, अमरीकी डॉलर एक सिंबल है। इससे मुझे नहीं लगता कि किसी को कोई बहुत फ़र्क पड़ता है। ठीक है, अमरीकी डॉलर के रिजर्व्स हर एक के पास होने चाहिए ताकि वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकें लोग जो दुनिया के दू, दूसरे देश हैं, मगर वो भी जो रिजर्व्स हैं वो आपकी कमोडिटीज़ की बेस पे होते हैं। अब जैसे अरब मुल्कों के पास भी सोना बहुत है, लेकिन तेल भी सोने की तरह उनके पास एक कमोडिटी है, तो उनके पास रिजर्व्स ही रिजर्व्स हैं।
अब जैसे वेनेजुएला है, उनके पास इतना तेल है लेकिन इतनी बैड गवर्नेंस है उनके बेचारे अपने लोग भूखे मर रहे हैं। तो इसका मतलब ये कि अगर आपके पास सोना भी हो, तेल का तेल के ज़खायर भी आपके पास बेतहाशा हो, जैसे वेनेजुएला की सूरत है, या जैसे ख़ुद कई अफ्रीकी मुल्कों के पास है, या ख़ुद रूस के पास है, इतनी ज़्यादा एनर्जी है रूस के पास, तेल है, मगर आपकी यानी इन देशों की बैड गवर्नेंस इतनी ख़तरनाक है कि ये अपने देशों के लोगों का भला नहीं कर पाते। तो मेरा ये ख्याल है कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता आपके पास कितना गोल्ड है या कितना तेल है। अगर आप अपने मुल्क के अवाम का भला ही नहीं करना चाहते तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप डॉलर से उसको गोल्ड की currency ले आएँ। लेकिन बहरहाल ये इसका कोई इम्कान नहीं है। Currency बहरहाल डिजिटल currency है, बैंकों में पड़े हुए पैसे हैं और जो आपके currency note है वो है currency और वही रहेगी। मुझे नहीं लगता कि गोल्ड मतलब currency के तौर पर आएगा। Gold ऑलरेडी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट कमोडिटी है और वो रहेगी और हम हमेशा से है।
चलिए इंटरनेशनल सिनेरियो के ऊपर, इंटरनेशनल पॉलिटिकल करंट सिनेरियो पे बात करते हुए आखिर में हम पाकिस्तान की सियासी और इक्तिसादी सूरत हाल को लेकर उस पर आपका तबसरा सुनना पसंद करेंगे।
जी बिल्कुल, पाकिस्तान भी हमारे लिए एक इंटरनेशनल मसला ही है अगर हम कनाडा में बैठे हुए उसको देखते हैं तो। लेकिन चूँकि हमारे व्यूअर्स जो हैं वो पाकिस्तान की जो बहुत ही टेंस इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सिचुएशन है उस पर हमारी कम्युनिटी ज़रूर सुनना चाहते हैं। इस हफ्ते जो हम देख रहे हैं वो ये है कि पाकिस्तान में थोड़ी सी इक्तिसादी बेहतरी चल रही है। जब से आईएमएफ ने स्टैंड बाय लोन की बात की है तो वहाँ की स्टॉक मार्केट भी ऊपर जा रही है, डॉलर भी वहाँ पे यानी पाकिस्तान की currency के मुकाबले में नीचे गिर रहा है। तो इस पे पाकिस्तान के जो पॉलिटिशियंस हैं, जो सिटिंग गवर्नमेंट है, जो इस्टेब्लिशमेंट है, वो बहुत खुशी का इजहार कर रही है। ये अच्छी बात है। लेकिन यह है कि इनफैक्ट पाकिस्तान की जो इक्तिसादी सूरत हाल है उसको अभी बहुत मज़ीद बेहतर होना है। ये जो थोड़ी बहुत बेहतरी हुई है ये भी इम्पोर्टेंट है। इसका क्रेडिट भी सिटिंग सरकार को जाता है, हमें दे देना चाहिए, क्योंकि उन्होंने कोई डेढ़ साल से, जब से इमरान खान की पिछले साल से गवर्नमेंट गई है, काफ़ी जूते खाए हैं अवाम के और बहुत मसाइल रहे हैं। अब बहुत अनपॉपुलर भी ये जो सिटिंग सरकार की पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो हुई हैं। बिल आखिर को दो तीन हफ्तों से वो ये बातचीत कोई अच्छी खबरों की सूरत में सुन रहे हैं। तो ये हफ्ता भी मुझे लगता है कि पाकिस्तान की इक्तिसादी सूरत हाल के हवाले से शायद बुरा हफ्ता नहीं होगा, लेकिन पाकिस्तान ख़ुद स्टॉक एक्सचेंज की तरह है। यानी पाकिस्तान की जो स्टॉक एक्सचेंज है उसके अगले रोज़ इंडेक्स क्या होंगे, रेट क्या होंगे, वो पता नहीं है, बहुत अनप्रडिक्टेबल है। तो पाकिस्तान की रियासत भी खुद स्टॉक एक्सचेंज की तरह है, यानी उसकी बारे में हम कोई लॉन्ग टर्म प्रेडिक्टेबिलिटी नहीं कर सकते।
अब जो सियासी सूरत हाल है वो इमरान खान ने काफ़ी अनस्टेबल किया हुआ था। अब 9 मई के बाद वो ज़रा कॉर्नर हुए हुए हैं, तो अब इमरान खान हर रोज़ यूट्यूब पे आके यही कहते हैं जी मुझे बस गिरफ़्तार करने वाले हैं, गिरफ़्तार करने वाले हैं, दुहाई देते रहते हैं। और अभी उन्होंने एक दो रोज़ पहले जो अपना का कन्वेंशन हो रहा है उसमें भी, भी वर्चुअल एड्रेस किया, वो एक ही बात तोते की तरह रटी हुई है। झूठ भी काफ़ी बोलते हैं, मुझे हंसी आती है। खैर झूठ तो पॉलिटिशियन सारे ही बोलते हैं, लेकिन ये ज़रा ज़्यादा बोलते हैं झूठ, तो इनको ज़्यादा झूठ बोलने का अवार्ड मिलना मिलना चाहिए। लेकिन बहरहाल अब ये काफ़ी दीवार के साथ लगे हुए हैं और इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तान की पॉलिटिकल सिचुएशन भी ज़रा स्टेबल नज़र आती है, इकोनॉमिक सिचुएशन बेहतर स्टेबल नज़र आ रही है। आगे इलेक्शन अगर ये वक्त पे हो गए, मेरा ख्याल है अगर इलेक्शन वक्त पे होते हैं तो अपेरेंटली यही लगता है कि इस वक्त इमरान खान को चूँकि इस्टेब्लिशमेंट ने दीवार के साथ लगाया हुआ है, तो ये बेस्ट टाइम है सिटिंग सरकार का इलेक्शन में जाने के लिए। और जो कह रहे हैं कि अगस्त में गवर्नमेंट डिसॉल्व कर देंगे और अक्टूबर नवंबर में इलेक्शन हो जाएंगे, तो अगर यही सूरत हाल सियासी भी चलती है तो शायद इसका फ़ायदा पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को भी होगा, सिटिंग पॉलिटिकल पार्टीज़ को भी जो सरकार में हैं उनको भी होगा। लेकिन फिर पाकिस्तान में ये दो तीन चार महीने का वक्त जो है ये बहुत लंबी प्रेडिक्शन इसमें नहीं की जा सकती, कुछ नहीं कहा जा सकता कि वहाँ पे किस लम्हे कौन सा जो पॉलिटिकल धमाका हो जाए और वहाँ की सूरत हाल जिसको हम एक लम्हा कुछ और देख रहे होते हैं और दूसरे लम्हा वो क्या होगी, इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। तो देखते हैं, तेल देखते हैं और तेल की धार देखते हैं।
tahirgora साहब, करंट पॉलिटिकल अफेयर्स के ऊपर डिस्कशन और तबसरों का बहुत बहुत शुक्रिया। हम आने वाले दिनों में मज़ीद इसके ऊपर गुफ्तगू करते रहेंगे। ताहिर असलम गोरा का शो बिला तकल्लुफ़ आज मेरे साथ देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमारे TAG TV के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे इसी चैनल पर मौजूद डोनेट के बटन को दबाकर आप पेट्रियन, PayPal या क्रेडिट कार्ड के ज़रिए डोनेट कर सकते हैं। Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.